Hey guys, welcome back to my channel. दोस्तों, नोकिया ने अपना एक 4G feature phone India में लॉन्च कर दिया है जिसका नाम है Nokia 110 4G। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं उन रीजंस के बारे में जिनकी वजह से आप लोगों को ये फ़ोन परचेज़ कर लेना चाहिए, और साथ ही उन रीजंस के बारे में बताऊंगा जिनकी वजह से आप लोगों को ये फ़ोन अवॉइड करके जियो फ़ोन के साथ चले जाना चाहिए। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। मेरी आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप लोग मेरे साथ वीडियो में लास्ट तक बने रहना। सो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही बेल आइकन भी जरूर दबा दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आप लोगों को इस फ़ोन का एक छोटा सा इंट्रो दे दूं। सबसे पहले बात करते हैं इस फ़ोन के प्राइस के बारे में। इस फ़ोन का जो प्राइस है वो है 2799 रुपये, यानी कि जियो फ़ोन से ये फ़ोन आप लोगों को काफ़ी महंगा मिलने वाला है। इसमें आप लोगों को जैसे कि जियो फ़ोन में आप लोगों को रिचार्ज वगैरह मिलते हैं ना साथ में, ऐसा कुछ नहीं मिलेगा। लगभग 2800 रुपये का ये आप लोगों को सिर्फ फ़ोन मिलने वाला है मार्केट में। वहीं 3 कलर ऑप्शन का आप लोगों को ये फ़ोन मिलेगा। एक होगा ब्लैक, दूसरा होगा ग्रे और तीसरा होगा येलो। आप लोगों को जो कलर पसंद आए आप उसको परचेज कर सकते हो। मुझे तो ये जो ब्लैक वाला कलर है वो काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रहा है। वहीं इसमें आप लोगों को 128 MB की रैम मिलने वाली है और 48 MB की एक्सटर्नल स्टोरेज आप लोगों को इस फ़ोन के साथ मिलेगी। वहीं आप लोग इसकी स्टोरेज को 32 GB तक बढ़ा सकते हो मेमोरी कार्ड लगाकर। सो दोस्तों, ये तो हो गया इस फ़ोन का एक छोटा सा इंट्रो। अब बात करते हैं उन रीजंस के बारे में जिनकी वजह से आप लोगों को ये फ़ोन परचेज़ कर लेना चाहिए। दोस्तों, सबसे बड़ी बात जो इस फ़ोन को परचेज़ करने की है वो है 4G की कनेक्टिविटी। ये 4G SIM को सपोर्ट करेगा, यानी कि आप इसमें जियो का सिम भी लगा सकते हो, वोडाफोन का कोई भी 4G SIM इसमें लगा सकते हो, एयरटेल का, आइडिया का कोई भी 4G SIM आप लोग इसमें यूज़ कर सकते हो। 4G को ये सपोर्ट करेगा। वहीं और इसके फीचर्स की हम बात करें तो इसमें आप लोगों को HD calling का सपोर्ट मिलने वाला है, यानी कि HD voice calling का सपोर्ट आप लोगों को इस फ़ोन में मिलेगा। दोस्तों, 4G की कनेक्टिविटी इसमें आप लोगों को मिल रही है तो इसमें जो कॉलिंग की क्वालिटी आप लोगों को मिलेगी वो काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। वहीं दोस्तों, इस फ़ोन में आप लोगों को एक फीचर और मिलने वाला है जो इसकी मेन्यू है, यानी कि जो इसमें मेन्यू में आइकन्स आप लोगों को मिलेंगे आप उनको जूम करके एक एक आइकन को देख सकते हो। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमें जो फीचर फ़ोन्स है वो हमारे दादाजी वगैरह के लिए लेने होते हैं, तो उनकी जो आंखें होती है वो उम्र के साथ साथ थोड़ी सी कम हो जाती है, तो ऐसे में आप उनको ये फ़ोन दे सकते हो जिससे कि वो जूमिंग करके सारी चीज़ें देख सकते हैं, वो भी बड़ी बड़ी इस फ़ोन में। तो ये फीचर भी आप लोगों को इस फ़ोन में मिलने वाला है। वहीं इसके और फीचर्स की बात करें तो इस फ़ोन में हमें मिलने वाली है MP3 player का सपोर्ट। MP3 player का सपोर्ट आप लोगों को मिलेगा, वायरलेस एंड वायर्ड FM का सपोर्ट आप लोगों को इसमें मिलने वाला है।
वीडियो प्लेयर का सपोर्ट आप लोगों को इसमें मिलेगा, बिल्ट इन कैमरा मिलने वाला है, बैक में एक टॉर्च मिलेगी, क्लासिक गेम्स मिलेंगे जो नोकिया के पहले गेम होते थे स्नेक वगैरह, वो सारे आप लोगों को इस फ़ोन में मिलने वाले हैं। तो ये सारी चीज़ें भी आप लोगों को इस फ़ोन में मिलेगी। वहीं इससे आप इंटरनेट को भी एक्सेस कर सकते हो, यानी कि हल्की मुल्की ब्राउजिंग आप लोग इस फ़ोन से कर सकते हो। तो ये फीचर भी आप लोगों को इस फ़ोन में देखने को मिलेंगे। सो दोस्तों ये तो थे सारे रीज़न इस फ़ोन को परचेज़ करने के। अब बात कर लेते हैं उन रीज़न्स के बारे में जिनकी वजह से आप लोगों को ये फ़ोन अवॉइड करके जियो फ़ोन के साथ चले जाना चाहिए। दोस्तों सबसे बड़ी बात, आप लोगों को इसमें यूट्यूब, व्हाट्सअप और फेसबुक किसी भी चीज़ का सपोर्ट नहीं मिलता। तीनों ही चीज़ का सपोर्ट आप लोगों को इस फ़ोन में नहीं मिलेगा। जैसा कि जियो फ़ोन में आप लोगों को जियो टीवी मिलता है जिसमें आप लोग क्रिकेट मैच वगैरह देख सकते हो या फिर कोई भी टीवी चैनल आप उसमें देख सकते हो। तो इसमें ऐसा कोई भी जियो वगैरह टीवी या फिर कोई वोडाफोन वगैरह, नोकिया नाकिया टीवी कोई नहीं इसमें मिलने वाला आप लोगों को। आप लोगों को इसमें कोई भी ऐसा ऑनलाइन टीवी प्लेटफॉर्म नहीं मिलेगा जिससे कि आप सीरियल वगैरह देख सको। 4G की कनेक्टिविटी आप लोगों को इसमें मिल रही है। वहीं सबसे बड़ा जो सवाल था आप लोगों का वो था कि भाई जो जियो फ़ोन में रिचार्ज होता है 79 रुपीज़ के आसपास, क्या इस फ़ोन में भी वही होगा? नहीं भाई, इस फ़ोन में आप लोगों को 150 रुपये वाला रिचार्ज कराना पड़ेगा अगर आप लोगों को एक महीने तक ये फ़ोन चलाना है। जैसे कि आप अपने बड़े स्मार्टफोन में कराते हो जियो का रिचार्ज, ऐसे ही रिचार्ज आप लोगों को इस फ़ोन में कराने पड़ेंगे। तो दोस्तों ऐसे फीचर आप लोगों को इस फ़ोन में नहीं मिलते जैसे कि आप लोगों को जियो फ़ोन में देखने को मिलते हैं। बस आप लोगों को इसमें 4G की कनेक्टिविटी मिलती है। सो दोस्तों इस फ़ोन को ना लेने के काफ़ी सारे रीज़न्स हैं। मैं तो आप लोगों को कहूँगा कि आप क्यों अपने 2800 रुपये इस फ़ोन पर खर्च करते हो, इससे अच्छा तो आप जियो फ़ोन ले लो, उसकी क्वालिटी आजकल काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव कर दी है जियो वालों ने। सो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।